किसका होगा राज्टलब? कौन करेगा घात, कौन भीतर खात? जन्ता का क्या होगा फैसला? देखिए मध्धिप्रदेश की सत्ता का संघर्ज महा उप्चिनाव आशुतोष के साथ स्वदेश न्यूस पर दिन है ना डरेंगे ना छुकेंगे, सब्दे के लिए कुछ भी करेंगे यहां खबर सिर्फ खबर नहीं, खबर एक मिशन है जब बात हो देश की, तो संघर्ज न्यूस सबसे पहले देश ना डरेंगे ना छुकेंगे, सब्दे के लिए कुछ भी करेंगे यहां खबर सिर्फ खबर नहीं, खबर एक मिशन है, जब बात हो देश की, तो संजोता कैसे, स्वदेश निउस सबसे पहले देश जो की उनकी नियत पर साफ पानी फेरते नजर आ रहे हैं, ऐसा ही मामला जब प्रकाश में आया है, तो आनन फानन में FIR तो हो गई, लेकिन दो महीने बीच जाने के बाद भी आज तक इस पूरे मामले में पुलिस गरभतारी नहीं कर पाई, इसी पूरी खास पेसकस में हम कुल रहे हैं, दो माह वीद जाने के बाद आज तक गिरफ तारी क्यों नहीं की गई, अब हम आपको सुनाते हैं थाना प्रभारी का वह बचकाना बयान, जिससे सिद्ध होता है कि दरोगा जी को कानून का ग्यान ही नहीं है, यही नहीं, यहाँ पर एक से एक धुरंधर भरे पड़े हैं, अब हम आपको सुनवाते हैं FIR करवाने वाले CMO साहब की आवाज, जिसमें वो साफ कहते नजर आ रहे हैं कि सेंद्री में आरोपियों द्वारा ज्यादा पैसा दिया गया, जिसके कारण कारवाई नहीं हो रही है, जबकि मामला काच की तरह साफ है, इस पर हमारी पूरी प भागिया चाहँ चल रही है, डिपार्टमेंटल इंक्वारी चल रही है, जब ये डिपार्टमेंटल इंक्वारी पूरी हो जाएगी, तब वो इस पर कारवाई करेंगे, लेकिन सबसे बड़ी बात देखने वाली ये है कि डिपार्टमेंटल इंक्वारी या फिर FIR जो होत इन लोगों को ना तो सस्पेंड किया गया यह 3rp जिन पर Dr reald हुई है वह आज भी गूम रहे हैं खुले आम घूम रहे हैं लेकिन पुलिस है कि डिपार्ट्मेंटर इंक्वारी के अंदेजार कर रही है डिपार्ट्मेंटर इंक्वारी होने के बाद पुलिस दावा कर रही है कि वो इस केस में आगे की पड़ताल करेगी कितना बचकाना बयान है अब अभी हम इस पूरे मामले पर प्रकाश डालने के लिए हमारे साथ जोड़े हो देवेस गुपता निवाडी समाध्दाता देवेस क्या था ये पूरा मामला और किस तरीके से पुलिस का बचकाना बयानाया है पूरे मामले में देवेस आपको बता दें कि कुछ दिन पूर्व तरीचर कला नगर पंचायत में प्रिधान मंत्री आबास यूजना में बिष्टा चार हुआ था जिसमें दो करोड़ संतानमें लाग ब्याती हजा नौसों चौरानमें कि तो आपने आपने ती आई का पूरा पूरी बात बताएं तो जो जहांच है वो फुलिस को करनी चाहिए कि डिपार्टमेंटल इंक्वैरी होगी इस सम्माद में जब टी आई से बात की तो टी आई ने अपना पला जाड़ती हुए बताया कि मेरे पास दस्तावेजों की कमी है इसके काड मैंने आगे कारवाई नहीं की जब देवेश यहां पर एक चीज अपने दर्सकों को समझाना चाहेंगे या आप बताये दस्ता थड़ी की है करीब 3 करोड का पूरा मामला बता रहे हैं तो क्या पोलिस को पता नहीं था कि तीन करोड की जो दोका धाड़ी हुई है उसके लिए जो साक्श ह्गट्टे किया और के पहले नहीं थे हैं कि जी बिलुकुल आपको बता दे नेनंद जी कि इसमें साब जाहिर हो करता है कि पुलिस के पास कुछ बैसे पहुंच गए हैं जिसके कारवाई अमल में नहीं लाई गई है बिलकुल कहीं ना कहीं पुलिस की पूरी जवाबदारी पुलिस की होती है यहां पर एक और मैं आप से बात पूछना चाहूंगा कि जब यह फाई आर दर्ज हुई थी तो जो दरोगा जी हैं उन्होंने इसके लिए जाच के लिए क्या कदम उठाए आपने उनसे पूछा कि जब आप जाच करने पहुंचे अभी अभी हमारे साथ में थाना प्रवारी बलराम यादव जी नमस्कार स्वागत है आपका स्वदेश निउस पर बलराम यादव जी कर दिए लेखने अभी ब्यान दिया जो अभी हमने कुछ दर पहले चलाया है और इस पूरे बयान में आप कहते नंजारा रहे हैं कि एक कमेंती बनी हुई हुई है उसमें तो कि यह को इस तरीकेन जो कि नहीं सब नहीं? जो हुए उनको समालने के लिए बैठे दो महीने से दरोगाजी कोई कारवाई नहीं कर पाए यह यह फॉन काटने का क्या मतलब हुआ क्यों बात नहीं करना चाहते हैं दरुगा जी इस पूरी कारवाही से कोई भी उनसे बात करो तो बचते नजर आते हैं इसमें साब जाहर होता है कि इसमें जो अपरादी हैं अपरादियों को संद्रक्षड देना मैं अपनी टीम से कहूंगा कि फिर से इनको ठानपरवारी को जोड़ने की कोसिस की जाए देवेस आप लगातार बने हुए देवेस कब से आप इस खबर को फॉलो कर रहे हैं और इस पूरी खबर में आपने बहुत नजदीक से इसकी था क्या कैसा घुटाला था कौन सा पैसा था कितने लोग लाभारती थे और कितने लोगों का हग इसमें मारा गया है जी जी मैं आपको बता दें कि निवाडी जिले की तरीचर कला नगर पंचायत का मामला है जिसमें 753 हित्गराईयों के आवास सुईक्रित हुए थे जिसम 994 रुपे दूसरे मदों में खर्ट कर दी है जबकि इसके पहले तसकालीन दोस्ती यमू सहथ एक से लेखा पाल पर मामला पंचीकित करवाया था लेकिन एक वीडियो में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि मामला पंचीकित होने के बाद भी अपरादी किस तरीके से नग तीन करोड का ये घोटाला था 175 करीब जो ऐसे लोग थे जिनको आवास मिलना था और सभाविक है मनसा अच्छी है सरकार की सरकार चाहती है कि उन गरीबों को जो कच्चे मकान में रहते हैं पक्के आवास की सुविधा में ले और वो लोग आज भी अपने मकान का सपना लेक इस फाला खाते हैं यहाँ पर पूछना चाहूंगा मैं आपसे कि जब यह फ़ायार हुई थी तो इस ऐफायर होने के बाद यह जो पूरा मामला प्रकास में आया तो कितना समय सको इस को ऐब होने के बाद हो गया है और पुलिस की कारवारी कई हुए तोड़ा सा जाने कि आ क्षाय बीडिया के सामने बplease को इस बीडिया के सामने में चाहती है क्यों दहनेती है यह पोरा फोन कार दिया है यह थानवोड़ारी को यह पता नहीं है कि कानून का ग्यान नहीं है चारसो बीसी का मुकद्मा दर्ज करने के बाद में वो ब्यक्ति खुले घूम रहे हैं उनको सस्पेंड नहीं किया गया है उसके बाद वो लगातार उसनगर पंचायत के चारों और वहीं के रहने वाले हैं एक ब्यक्ति ट्रांस्वर होकर रीवा में पदस्थे तो क्या इन ल सकते हैं आप हमसे बिना हमसे बात करने से आप क्यों बात नहीं करेंगे हमसे आप हमारी बात सुनेंगे आप जनता के नुमाइन दे हैं जनता का पैसा इन लोगों ने खाया है जनता के साथ इनोंने धोका धड़ी की है और आप हमसे बात नहीं करेंगे इस पूरे मामले पर बात क्यों करना चाहरे हैं बिल्कोल रोगना चाहूंगा हमारे साथ है कलेक्टर निवाडी आसीष भारगव साहब जोड़े हुए है भारगव साथ नमस्कार स्वागत है आपका स्वधेश न्यू चैनल में भारगाउजी एक बात जानना चाहेंगे कि एक मामला था तरीचरकला नगर पंचायत का जिसमें फाई आर दर्ज हुई थी साहिद संग्यान में होगा आपके पूरा मामला अभी तक उन लोगों की गरफतारी क्यों नहीं और फाई आर दर्ज होने के बाद में लोगों को पर टूट गया है मैं अपनी टीम से कहूंगा दोबारा उनको जोड़ने की कोसिस की जाए देवेस इस पूरे मामले पर लगातार बने हुए देवेस मुझे एक चीज आप यह बताईए जो एक बड़ा सवाल है आखिरकारिये पुलिस के लोग जो चाहे एस पी हो या फिर चाहना प्रवारी वह इस मुद्ध्य पर बात करने से क्यों बच रहे हैं क्या क्या कारण अब इस मामले को दबाने की कुसिस कर रही है देवेस आपने जैसे बताया कि ये जो लोग हैं करीब दो महीने पूरा हो चुका है और ये लोग अभी तक खुले घूम रहे हैं और सायद ये लोग अभी भी विभागों में कारी भी कर रहे हैं देवेस ये पूरा मामला उठा कहां से था कैसे इस पूरे मामला का खुला सा ह जी आपको बता दें नरंगी इसके पहले जब नवागत तीमो नवाव सिंग परमार आए तो उन्होंने एकाउंट देखा जब एकाउंट में पैसा नहीं था और लोग आविदन लेकर आ रहे थे कि प्रिधान मंतरी आवा सेजना की मेरी किस्त नहीं डाली गई है जिसको लेक मामला पंजी के तो करवा दिया लेकिन आज तक जरफतारी नहीं की गई है नहीं मामले को आंगे बढ़ाया है देवेस्ट आपने कोसिस की क्या एस्पी साहिवा से मिलने के लिए कि एस्पी साहिवा यह जो एफ यार हुई है उसमें जो अफराद ही है उन्होंने एक संगीन अपराद किया है आर्थिक अपराद किया है तो उसमें अचाहिए देवेस्ट चीज और मैं आपको यहां पर पूछना चाहूंगा चूकि यह आर्थिक मामला था तो इसकी योडबलू में सिकायत क्यों नहीं की गई इसकी डार्यक्ट थाने में अफई देविस रोकना चाहूंगा मैं हमारे साथ निवाडी विदाय एक अनिल जैन जी जुड़े हुए हैं अनल जैन साब नमसकार आपका स्वधेश नीव चैनल में यह आपको वुद्ने बहुत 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 नमसकार अनिल जी यह जो मामला था निवाडी नगर पंचायत का सा कि इसमें करीब तीन करोड़ रुपए की जो दोका दढ़ी की थी प्रदान मंतरी आवास यूजना के 175 लोगों के जो घर बनने थे वो उनका सबना ही रहे गया प्रदान मंतरी सोच रहे हैं कि जो लोग गरीब हैं उनके लिए आवास की जो सुविधाय हैं वो मिलें लेकिन इ पर दो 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 गई हैं जो तीन लोग थे जिन पर फायर हुई थी आपके जो आपके जो आप ठाना प्रवारी हैं उनको तो यह ग्यान भी नहीं है कि फायर दर्सकरने के बाद पुलिस कारवाई करती हैं कि डिपार्टमेंटर इंक्वारी होती है वो कहते नजर आ रहे हैं एक बार एक बार मैं चाहूंगा अपने PCR से की वो विधायक जी को उनकी वह उनकी बाई थे वो सुनवाई जिससे सित होता है कि दरोगा जी को कानून का ग्यान ही नहीं है जैसा कि CMO की तरफ से एक आविकन आया था जिसमें उन्होंने बताया था कि पूर CMO द्वारा प्रधा मंतरी आवाश योजना का पैसा अन्न खातों में अन्न मदों में खर्च कर दिया गया है बिना अन्न मती के उसके पर शन्यान लेते हुए चाशवी का पंजीवत किया गया है और उसमें विवेचना जारी है उसके उनकी विभागी है नगरपाल का अपिकारियां के द्वारा उसमें जांच की गा रही है और जो जांच समिती के दौरा रिपोर्ट आईगी वैसी बैदानी कारवाई क तो यह दरोगा जी जो है यह थाना मतलब यह सम इंस्पेक्टर है और आपने आपके आप यह थाना प्रवारी बने बैठे है तो इनको पानून का गयान नहीं है क्या नहीं पाई जाहिए तो फिर दो महीने बाद गरफतारी क्यों नहीं हुपाई जैन साब गरफतारी अगर नहीं हो रही है तो यह बीजन पृचिंदी हैं अच्छे से जानते हैं कि जैसे किसी भी करमचारी पे साजो रही इस तकी आपिर डर्ज होती है और इतना बड़ा मामला है तीन करोड सब्सक्राइब करेंगे और एक जो पूरी रहनकारी है इस मामले की मतलब आप जैसा आप जैसा आप जैसा चलिए बहुत अच्छा लगा आप जैसा सजग एक जो नेता है वो जिले में कम सिकम है तो लेकिन एक यह जो आपके हैं अच्छार को एक जैसा को आप करेंगे जैसा करेंगे कि मीडिया से बात करें और अगर मीडिया से बात करने से बचते हैं तो कहीं न कहीं यह प्रिशन उठते हैं जनता के दिमाग में भी उठते हैं और हमारे दिमाग में भी उठते हैं जिससे यह बात imagen से बच रहे बहुत बहुत धन्वाद अलजए अपका अपको थे spoak मेरे भी आप तरोगा जी क्या मतलब दरोगा जी बिलकुल नए आये हैं कि बिना ट्रेनिंग दरोगा जी पहुंच गए हैं आप जारी रखें अपनी बात जी आपको बता दें कि दरोगा जी पहले थाना प्रभारी है जो इनको ठाना मिला है इसके पहले जिट टी आई के अंडर में पोस्टिंग रही है मेरा मानना है कि फाना प्रभारी का पद पहली बार घहर कहने के बाद दरोगा जी अपनी जिम्मेदारी नहीं समझे बिलकुल बिलकुल देवेस कहीं नकहीं एसपी के चाहेते हैं दरोगा जी और एसपी साहवा भ लगातार एसपी साहवा से भी कॉंटेक्ट करने की कोर्सिस की जाए आखिर एसपी साहवा ऐसी क्या मजबूरी है जो आप हमसे बात नहीं करना चाह रही है आखिर एसपी साहवा ऐसी कौन सी बात है जो आप हमसे चुपाना चाह रही है एसपी साहवा आप हमसे बात करें य कि देवेस आप मेरे साथ बने हुए हैं मैं आप से फिर एक चीज जानना चाहूंगा कि देवेस यह जो पूरा मामला था इसमें जो तीन लोग आरोपी बनाए गए थे देवेस वो कहां पदस्ते हैं अभी कहां हैं वो लो जी नरण जी आपको बता दें कि जो तीन लोग पर कारवाई हुई थी जिसमें एक व्यक्ति जो लेखाफाल से वो रिटार्यमेंट हो चुके हैं अन्दो लोगों का कोई जानकारी नहीं है कि नगर पंचायत में सीमों के पदपर ही पदस्त हैं हाला कि उनको ना तो पद से क्या है जाना कि जो तकलीफ का हूं का है तो आप को तकलीफ क्या है हमसे बात करने के लिए पेहले तो यह चाहाँगा लेकिन इसमें इस में फाइलू है देवस मैं तुम्हें बताना चाहूंगा देवस चुकि यह अर्थिक अबरात का माम्ला था अगर अर्थिक अबरात का माम्ला था और आपने जासे एक बात बता ही कि पलिसका कहिना था कि हमारे पास डॉकुमेट- नहीं है तो बोड़न कहा गये है इसके बाद जब अलट। तो बिभागीय तीम सागर दस्तावेज ले गई है नजी आपको बता देखने केबन अगर पंचायज ना कि थाने से दस्तावेज लेकर गई है ना जब यह जब यह जाच चल रही थी तो थाने में दस्तावेज नहीं थे थाने में जाया गया था जी नरण जी दस्तावेज की ज़रूरत पड़ी है और धानाप्रभारी द्वारा जो दस्तावेज नगरपंचायज प्लत्व इसमें उन्होंने दस्तावेज उपिलबद कराएं फिर यह कैसे कह सकते हैं थाना प्रभारी के हमारे पास दस्तावेजी पूरे मामिले पर आपकी नजर है जो बनाए रखिये किया है यह मामला किस तरीके से वह आते हैं यह थाने दार इनको बना दिया अलग होती है और थाने की inquiry अलग होती है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि पुलिस यहाँ पर फस गई है क्योंकि पुलिस को पता है कि उसने कर क्या लिया है सबसे बड़ी बात FIR तो दर्ज कर ली है इनोंने FIR दर्ज करने के बाद में इसका भी ज्यान नहीं है कि डिपार्टमेंटल इंक्वाइरी होगी उसकी जाच आएगी उसके बाद दरोगा जी पूरी जाच करेंगे तो निश्चित ही कहीं न कहीं पुलिस की मामला पूरे पूरा मामले में पुलिस की संलिप्तता पुलिस की संदिकता नजर आ रही है और एक और बात यहां पर देखने वाली है कि डिपार्टमेंटल इंक्वाइरी होगी उसके बाद हम इस पे संग्यान लेंगे पूरे मामल से लूट है पूरे विभागों में हैं चाहे वो नगरपाली का हो नगरपाली का में तीन कोड़ का घुटाला होता है लेकिन नगरपाली का में तीन कोड़ का घुटाला होने के बाद में भी फायार तो कर ली जाती है लेकिन वो तीनों खुले गूम रहे हैं मतलब सीधा सा है कि ये कारवाही करने से बच रहे हैं इस पूरे मामले में अभी तक ये जो पूरी ख़बर हमारे पास आई है उसकी आगे भी पड़ताल जारी रहेगी और फिर हम आपको बताएंगे इस ख़बर का इंपेक्ट बताएंगे और इस ख़बर से जोड़ी हुई और बात हैं हम आपके सामने लेकर आएंगे तब तक के लिए नमस्कार दीजिये मुझे इजारत ख़बरों का सिलसला स्वादेश निट पर जारी है अब की बार किसकी सरकार? किसका होगा राज्टलब? कौन करेगा घार, कौन भी करथा? जन्ता का क्या होगा फैसला? देखिए मध्ध प्रदेश की सत्का का संघड़्ष महा उक्चुनाओ आशुतोष के साथ स्वदेश निउस पर दिन है ना डरेंगे, ना जुकेंगे, सब्के के लिए कुछ भी करेंगे यहां खबर सिर्फ खबर नहीं, खबर एक मिशन है जब बात हो देश की, तो संघड़्ष आख कैसे? स्वदेश निउस